Welcome to Upadhyayans Desire Education. Today we will talk about searching. Searching मतलब क्या होता है? खोजना। सिंपल अंडरस्टैंडिंग अगर लेते हैं तो मान लीजिए ये एक गली है, गली में ये घरें हैं। मेरा इस घर वाले के साथ एक झगड़ा हो गया था, मैं पार्क में गया था, झगड़ा हो गया था, लेकिन मुझे पता नहीं कि वो रहता क्या है, लेकिन ये पता है कि इसी मोहल्ले में रहता है। मैं अपने टीम के साथ निकला हूँ, मेरा पूरा गैंग है, ठीक है, गैंग ऑफ वासेपुर मैं लेके चला हूँ एकदम एंगर मोड में। अब मैं खोजने चला हूँ कि इस गली में मिल जाए मुझे। हम्म, मैंने, मैं सबसे पहले क्या करूँगा, इस पहले घर में खोजूंगा, पहले घर में खोजूंगा मुझे नहीं मिलेगा, फिर मैं आगे बढ़ूंगा, मैं वहीं पर रुकूंगा थोड़ी, मुझे आगे बढ़ना, मुझे गुस्सा है। दूसरे घर में खोजूंगा, दूसरे घर में भी नहीं मिला, तीसरे घर में खोजूंगा, तीसरे में भी नहीं मिला, अब चौथे में भी खोज दिया, चौथे में शिकार पकड़ा गया। अब तो बेचारे का क्या हाल होगा वो तो देखा जाएगा, ठीक है। तो सर्चिंग मतलब यही होता है, और इस टाइप के सर्चिंग को हम कहते हैं लीनियर सर्चिंग। क्या कहते हैं? लीनियर सर्चिंग, यानी एक लाइन में एरेज होते हैं। एरे मतलब समझते हो तो एरे मैंने पिछले वीडियो में बताया हुआ था, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपने पढ़ लिया तो बहुत बढ़िया बात है, वीडियो देने की जरूरत नहीं है, लेकिन नहीं पढ़ा है तो एरे का वीडियो देख सकते हो अगर इच्छा हो तो, कोई दबाव नहीं। एरे में क्या होता है कि एरे जब भी आप डिक्लेयर करते हो तो कंप्यूटर के अंदर इस तरीके से स्पेसेस क्रिएट हो जाते हैं, और इनमें से मान लीजिए वैल्यू है एक दो तीन चार पाँच, ये वैल्यू है, और मुझे तीन को अगर सर्च करना है तो मैं सबसे पहले पहले को सर्च करूंगा, दूसरे को सर्च करूंगा, और फिर तीसरा सर्च करूंगा, मुझे तीसरा मिल जाएगा, मुझे आउटपुट में दिखा दूंगा कि कहां पे मिला है, कितनी बार मिला है, कैसे मिला है। अच्छा, और कौन सा सर्चिंग होता है? एक होता है लीनियर और एक होता है बाइनरी। तो लीनियर जो होता है ना, थोड़ा सा थोड़ा सा थोड़ा सा ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाता है, कंपाइल करते करते एक सर्च करो, दूसरा सर्च करो, तीसरा सर्च करो, चौथा सर्च करो, पचास करो, मान लो सौ है तो ऐसे ही बहुत टाइम लग जाएगा। तो बाइनरी को बनाते हैं कि इस तरह से आ जाएगा। बाइनरी की बात हम अगले वीडियो में करेंगे, आज के इस वीडियो में हम लीनियर सर्चिंग की बात करने वाले हैं। अब बात करते हैं कि लीनियर सर्चिंग में क्लास टेन ICSE में तीन प्रकार के प्रोग्राम्स आते हैं, तीन प्रकार के मैं बताता हूँ आपको, और ये तीनों ही आसान है, एक ही प्रोग्राम में सारे हो जाएंगे। पहला आप समझ जाओगे। तो सबसे पहला ये होता है कि आपको ये बताएगा कि write a program to accept, कुछ भी नंबर एक एक्सेप्ट करना है आपको एरे से, फ्लोट हो सकता है, इंटीजर हो सकता है, डबल हो सकता है, एंड देन डिस्प्ले इट, हाँ नहीं नहीं नहीं, and then search for a given element by the user and display that it is found और नॉट। तो पहला होता है कि फाउंड और नॉट, एक तीन टाइप के प्रोग्राम होते हैं। एक प्रोग्राम होता है कि बस आपको शो करना है कि एक एलिमेंट आपने लिया, मतलब एक एरे आपने लिया, उसके अंदर से एक एलिमेंट आपने यूजर से ले लिया और उसमें से सर्च करना है कि क्या वो एलिमेंट है या नहीं। और दूसरा होता है कि अगर है तो कितने बार है, अगर है तो कितने बार है, कितने बार, कितने बार मतलब how many times it is there. और तीसरा होता है कि वेयर, और तीसरा होता है वेयर, उसका पोजीशन भी बताना होता है हमें कई कई बार। अच्छा, पोजीशन ज़्यादातर बताना होता है, तीनों हम समझेंगे एक ही के अंदर। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं लीनियर सर्चिंग, बहुत आसान है, बहुत आसान है, बहुत आसान है। चलिए देखिए, बहुत आसान है कंप्यूटर, बस आपको बेसिक्स थोड़े से आने चाहिए।
नहीं आते हैं बेसिक्स। मुझे किसी ने कमेंट में कहा था कि मैं बेसिक्स पढ़ा दूं, तो देखिए पढ़ाने के लिए उतना समय नहीं है हमारे पास। बेसिक्स मेरे पास नहीं, आपके पास बहुत समय है, ठीक है। तो इसीलिए मैं कहूँगा, सजेस्ट करूँगा कि बेसिक्स बस आप, अ, बहुत सारे चैनल्स हैं यूट्यूब पे, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा, आप सर्च करिए जो भी आपको टॉपिक समझना है और आपको बहुत सारे न्यूमरस मिल जाएंगे। ज़रूरी नहीं है आप क्लास टेन ICSE का देख लो, आप किसी का भी देख लो, जावा एक ही रहने वाला है, क्लास से कोई मैटर नहीं करता। चलिए सबसे पहले बात करते हैं लीनियर सर्चिंग में हम क्या करते हैं। तो सबसे पहले हम स्कैनर क्रिएट करते हैं, स्कैनर क्लास क्रिएट करते हैं, स्कैनर, उसके बाद नाम इक्वल्स टू न्यू स्कैनर। यहाँ तक का आपको समझ में आना चाहिए why do we write that, क्यों हम लिखते हैं, क्यों हम इसके लिखते हैं, ताकि मैं यूज़र से इनपुट ले सकूं। इसके लिए हम scanner S equals to new scanner system dot in लिखते हैं। इससे पहला import Java dot util dot scanner class हमने क्रिएट कर लिया है, उसके बाद हमने पब्लिक स्टैटिक वॉइड में लिख लिया है और यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। इसके ऊपर की चीज़ें होपफुली अगर आप सेमेस्टर टू आने वाला है, अ, तीस चाल-, चालीस पचास दिनों के अंदर, तो ये सब चीज़ें आपको आनी चाहिए। इससे पहले वाले नहीं आती हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि बेसिक एक बार ध्यान दीजिए। तो scanner S equals to new scan system dot in मैंने लिखा। उसके बाद अब मैं क्या करूंगा, एरे को डिक्लेयर करूंगा। एरे को डिक्लेयर कैसे करते हैं, सिंपल इंट यानी डेटा टाइप अब जो भी लिख लो, एरे का नाम लिख लो, ये ब्रेसेस डालो, उसके बाद न्यू इंट और इसके अंदर आप साइज लिख लो। मान लो साइज, साइज, साइज मान लो दस है, दस वेरिएबल्स को मुझे एक्सेप्ट करना है। मेरा प्रोग्राम, मेरा, मेरा क्वेश्चन है कि write a program to accept ten numbers, integer numbers and search for a given element, search for a element given through the user and display it, is it there और नॉट। बस हमें डिस्प्ले करना है। तो सबसे पहले मैंने एरे क्रिएट किया दस साइज का, तो क्या हो गया कंप्यूटर के अंदर इस तरीके से दस स्पेसेस क्रिएट हो गए, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, इस तरीके से दस स्पेसेस क्रिएट होंगे। इसका पोजीशन क्या होगा, जीरो होगा। इसका क्या होगा, वन होगा। इसका two three four five six seven eight nine. याद रखना इंडेक्स एरे के अंदर ये क्या है, उसका पोजीशन है, इस वैल्यू का ये पोजीशन है, बताया है मैंने पिछले वीडियो में। इसे हम इंडेक्स कहते हैं। Index always starts from zero and goes to the length minus one. Array का जो भी लेंथ होगा माइनस वन। एरे का लेंथ क्या है, टेन माइनस वन, नाइन तक ही जाता है, क्योंकि जीरो ने पहला पोजीशन ऑक्यूपाई किया है। डन, मैंने एरे डिक्लेयर कर दिया। अब मैं क्या करूंगा कि मुझे इसके अंदर वैल्यूज भी चाहिए, तो जो वैल्यूज मुझे यूजर से चाहिए तो मैं क्या करूंगा, ये system dot out dot println आपको पूरा लिखना है, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं ताकि समय कम जाए। उसके बाद मैं लिखूंगा कि एंटर टेन नंबर, सिंपल दस नंबर एंटर करिए। अगर आपको प्रोग्राम बढ़िया लिखना है तो सिंपली आपको यही करना है, ये सोचना है कि मैं आउटपुट देख रहा हूं, आप एक तरीके से आउटपुट देख रहे हो। अगर कोई आउटपुट देख रहा है तो उसे क्या दिखेगा, उसे तो बस यही दिखेगा ना कि एंटर टेन नंबर आपने लिखा है, और उसके अंदर वो नंबर डालेगा। नंबर डालने के लिए आपको scanner S equal to system dot in करना होगा ताकि यूजर नंबर डाल पाए। कहाँ नंबर डालेगा तो आपके लिए एरे डिक्लेयर करना होगा ताकि स्पेस बन पाए, और उसके अंदर अब चलाना होगा फॉर लूप। फॉर लूप क्यों चलाते हैं मैंने पिछले वीडियो में बात बता दिया है। ओके, उसके अंदर मैं करूंगा int i equals to zero, i is less than ten and i plus plus. Okay, फिर भी एक बार मैं बता देता हूँ i equals to zero इसलिए लिया है ताकि एरे जो है ज़ीरो से स्टार्ट होता है और दस से कम रहना चाहिए, क्योंकि एरे जितना जो साइज़ है उसका माइनस वन तक ख़त्म हो जाता है और इस आई को हमें बढ़ा, बढ़ाते रहना। हम क्या करेंगे कि पहले ज़ीरो पे वैल्यू स्टोर करेंगे, फिर वन पे, टू पे, देखेंगे कैसे करते हैं। हम सिंपली लिखते हैं कि a at i equals to S C dot next I N T. यहाँ तक बात समझ में आ रही है? नहीं आ रही है कि ए जब जीरो रहेगा, आई का वैल्यू क्या है, जीरो है, तो ए जब जीरो रहेगा यानी यहाँ पे वैल्यू स्टोर हो गया, फिर आई प्लस प्लस होगा, ए वन हो जाएगा, क्या वो नौ से दस से छोटा है? हाँ जी है, तो ए एट वन इसके अंदर वैल्यू स्टोर, इस तरह से होते होते नौ पे जाएगा। क्या दस is less than दस? जी नहीं, लूप खत्म। यहाँ तक हमें तो बात समझ में आती है, लेकिन हमें क्या करना है, एक सर्चिंग एलिमेंट लेना है। Let us, let us suppose ये है पाँच, ये है दस, ये है पंद्रह, ये है बीस, ये है पच्चीस, ये है तीस, ये है छत्तीस, ये है चालीस, ये है इकतालीस, ये है बयालीस। सिंपल, forty two, forty one, forty, thirty six, किसी को ये भी नहीं समझ में आता हिंदी, उसके लिए नो ऑफेंस, नो ऑफेंस, ठीक है, कोई गलती नहीं है, ठीक है। तो ए एट आई हमने कर लिया। अब मान लीजिए ये है और मुझे थर्टी नंबर सर्च करना है, I have to search the thirty, लेकिन मुझे इसे यूजर इनपुट लेना है, मुझे तो नहीं पता कि अंदर में ये क्या डाला हुआ है। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, इंट एक सर्चिंग एलिमेंट क्रिएट कर दूंगा, एक सर्चिंग एलिमेंट के नाम से एक वेरिएबल क्रिएट कर दूंगा और इसके अंदर मैं सर्चिंग एलिमेंट स्टोर करूंगा। कैसे करूंगा, तो सिंपल सा है, system dot out dot println enter the number to be searched या फिर एंटर the searching element. उसके लिए मैं क्या करूंगा, S C equals to S C dot next I N T. Hopefully आपको दिख रहा होगा। अब हमने क्या किया कि सबसे पहले हमने एरे डिक्लेयर किया, एरे में स्पेस हो गए, एरे के अंदर सारे वैल्यू स्टोर कर दी और उसके अंदर सर्चिंग एलिमेंट मान ली, अभी के लिए मान लीजिए मैंने सर्चिंग एलिमेंट डाल दिया thirty. Suppose that searching element हमारा थर्टी है, मैंने सर्चिंग एलिमेंट यूजर से डलवा लिया, मुझे नहीं पता, लेकिन अभी समझने के लिए हम थर्टी लेते हैं। यहाँ तक तो क्लियर है, सर्चिंग एलिमेंट भी ले लिया, लेकिन अब तो हमें सर्च करना है, मेन काम तो अब आता है, यहाँ तक तो सबको समझ में आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। होपफुली आपने नोट कर लिया होगा, नहीं नोट किया तो स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, नहीं लिया है तो रिमाइंड करके फिर से ले लीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यही तो फ़ायदा है ऑनलाइन पढ़ने का। S C equals to S C dot next I N T मैंने ले लिया। अब मैं क्या करूँगा, हम्म, यहाँ पे दिमाग लगाना है, लेकिन बहुत ही आसान है, बहुत आसान। मैं क्या करूँगा, एक और वेरिएबल को स्टोर करूंगा, एक और वेरिएबल डिक्लेयर करूंगा जिसका वैल्यू मैं जीरो रखूंगा। अब आप कहोगे कि मैंने सी नाम से क्यों किया, पानी भी नहीं है यार। अब मैं, अब आप कहोगे कि सी वैल्यू से क्यों, सी नाम से क्यों किया, तो आप कुछ भी लिख सकते हो यार, सोनू मोनू सोनकुड़ी, आपका मन। मैंने सी ले लिया, सी इसलिए लिया क्योंकि मैं इसे काउंटर कहता हूँ, मैं इसे काउंटर कहता हूँ। अब मुझे बात समझ, अब आपको बात समझ में आएगी कि क्यों मैंने इसे लिया। आगे बढ़ते हैं, आपको आगे क्लिक करेगा दिमाग में। सी इक्वल्स टू मैंने जीरो किया। एक बात याद रखना, एरे में अगर आप प्रोग्रामिंग कर रहे हैं तो जितनी बार आपको कोई फंक्शन करना है उतनी बार फॉर लूप चलाना होगा। फिर से मैं फॉर लूप चलाऊंगा यहाँ पे, int i equals to zero, बहुत आसान है, ध्यान देना, i is less than ten and i plus plus. उसके अंदर, उसके अंदर अब मुझे सर्च करना है, मुझे क्या करना है, सर्च करना है। मैं सर्च कैसे करूंगा, पहले जीरोथ पोजीशन पे जाऊंगा, फिर फर्स्ट पोजीशन पे, फिर सेकंड पोजीशन पे। अब मैं क्या करूंगा कि if, if condition चलाऊंगा। मुझे चेक करना है कि जब ये तीसवें नंबर पे पहुंचे तो मुझे डिस्प्ले कर देना। तो if a at I is equals to equals to searching element C plus plus. नहीं समझे, समझाता हूं। देखो हमने क्या किया, c इक्वल्स टू जीरो रखा। मैंने c इक्वल्स टू जीरो इसलिए रखा ताकि अब आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, रुक जाइए, अब समझ में आएगा, अब समझ में आएगा। मैं आगे वाला प्रोग्राम लिख दूंगा ना, अभी क्या करें हम लोग। तो अभी पहले बस इतना समझो कि c इक्वल्स टू जीरो हमने लिखा। जब a at i, यानी पहला a क्या होगा, a at जीरो जाएगा, i का वैल्यू सबसे पहले जीरो जाएगा, इक्वल्स टू इक्वल्स टू क्या, इक्वल्स टू इक्वल्स टू थर्टी है सर्चिंग एलिमेंट, तो a at जीरो क्या है, फाइव, तो क्या फाइव थर्टी है, नहीं है। फिर ये आएगा, क्या टेन थर्टी है, नहीं है, कि फिफ्टीन ट्वेंटी है, नहीं है, ट्वेंटी थर्टी है, नहीं है, ट्वेंटी फाइव थर्टी है, नहीं है। लेकिन at the time a at क्या है ये फाइव, ए एट फाइव जब पहुंचेगा then it will be equal to thirty. At that time जब ये इक्वल हो जाए थर्टी के, सी प्लस प्लस कर दो। अब आप कहोगे कि मैं यहीं से निकल क्यों नहीं गया, अरे भाई सी प्लस प्लस बिना मतलब के झंझट क्यों, क्वेश्चन आएगा दिमाग में, बेसिक सा जवाब आएगा क्यों मुझे C equals to zero C plus plus क्यों करना, मैं यहीं से ब्रेक कर सकता हूं, मैं यहीं से निकल सकता हूं। अरे भैया कौन जानते हो यहाँ पे फोर्टी तीन, फोर्टी टू ना हो कि यहाँ पे एक और थर्टी हो, शायद आपको विजिबल ना हो, थोड़ा सा देख लेना, एक और थर्टी हो सकता है ना यहाँ पे। तो मुझे तो फाउंड करना है कि कितने थर्टी हैं वहां पे ना, ये भी फाउंड करना है। आगे में पढ़ेंगे हम लोग, तीन प्रकार के प्रोग्राम होते हैं लीनियर में, एक होता है डिस्प्ले करना, एक होता है सर्च करना कितनी बार है, और एक करना होता है कि पोजीशन बताना होता है। तो हम तो पहले पे हैं अभी ना, दूसरे पे जाएंगे अभी। तो पहला हमें सिंपली प्रिंट करना, ये समझ गए, इफ हमने कर लिया। तो जब ये इक्वल होगा ए एट फाइव जब थर्टी के इक्वल हो गया, सी का वैल्यू प्लस प्लस करना है, सी इक्वल्स टू अब वन हो गया। फिर ये आगे बढ़ा, अभी तो यहाँ पे भी थर्टी आ गया ना, मैंने अभी समझो, फिर ये आगे बढ़ा, अभी यहाँ पे मान लो फोर्टी टू ही है, कंफ्यूज ना करके यहाँ फोर्टी टू ही है, सी इक्वल्स टू वन हो गया। अब मैं क्या करूंगा, फिर से कंडीशन डालूंगा, if C is greater than zero system dot out dot println element found.
Else system dot out dot println element not found. समझ में आई बात? C plus plus और C equals to zero हमने इसलिए किया क्योंकि मुझे बाद में जाकर चेक करना है। C का प्लस प्लस अगर हम करेंगे तो जब a at i equals to equals to S E होगा, जब a at five equals to equals to thirty होगा, जब थर्टी इक्वल्स टू थर्टी होगा, तो मुझे भाई पता कैसे चलेगा कि प्रोग्राम के अंदर थर्टी इक्वल्स टू थर्टी है? अगर मैं काउंटर एक क्रिएट कर दूंगा उसका वैल्यू जीरो रहेगा। अगर उसका वैल्यू एक ज्यादा हो गया, जब मैं यहां पे चेक करूंगा अगर जीरो से ज्यादा है तो मिल गया है भाई, तभी तो जीरो से ज्यादा है, तभी तो ये इंक्रीमेंट हुआ है। बेसिक यार, इतना आसान होता है। नहीं समझ में आया तो फिर से देख लेना, समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये होता है कि एलिमेंट में आउटपुट भी आपको दिखाना होता है, याद रखना अगर आपको कंप्यूटर में स्कोर करना है तो हर एक जब आप प्रोग्राम लिखोगे तो जब मैं काउंटर यहाँ पे क्रिएट करूँगा तो काउंटर क्रिएट करना, फिर यहाँ पे फॉर लूप चलाऊंगा to check whether it is equal to equal, फिर यहाँ पे टू प्रिंट, ये सब लिखोगे ना तो मार्क्स मिल सकते हैं, ज़्यादा चांसेस होते हैं। और आउटपुट भी लिखना होता है, आउटपुट लिखना होता है, जो आप प्रिंट कर रहे हो वही आउटपुट होगा, ठीक है। चलिए ये पहला टाइप का प्रोग्राम हमने कर लिया, आगे बढ़ते हैं दूसरे टाइप के प्रोग्राम में। जल्दी, वीडियो भी तो बहुत लंबा नहीं चाहिए ना, तो आप बाहर से ही देख के भाग जाओगे, इतना बड़ा वीडियो कौन पढ़ाता है। अब हम दूसरे टाइप के प्रोग्राम करेंगे, सेम टाइप प्रोग्राम है, सेम टाइप प्रोग्राम है। उसमें हम क्या करते हैं, उसमें क्या करते हैं, अगर आपसे मान लो पूछ दिया गया आ, कितनी बार हुआ है, तो बहुत सिंपल है। कहां से स्टार्ट करें, यहां से स्टार्ट करो सर्चिंग एलिमेंट से। Int S C equals to S C dot next I N T, S C dot next I N D. मैंने एस सी एक सर्चिंग एलिमेंट ले लिया है, सर्चिंग एलिमेंट ले लिया है, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं क्या करूंगा, int c equals to zero एक क्रिएट कर दूंगा काउंटर, एक काउंटर क्रिएट कर दूंगा। क्या करूंगा, काउंटर क्रिएट कर दूंगा। मुझे अभी बस जानना है इस प्रोग्राम में कि कितनी बार वो चीज़, ये जो सर्चिंग एलिमेंट है रिपीट हुआ है। उसके बाद मैं क्या करूंगा, फॉर लूप चला दूंगा, int i equals to zero and i is less than ten, मान लो टेन ही है, सेम प्रोग्राम को हम यहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, एंड I plus plus, बहुत आसान है, पहला समझ गए तो सब क्लियर। If फिर स्टेटमेंट चलाओ, a at i is equals to equals to searching element, जब ए जीरो पे जाएगा, फॉर लूप हमने चला रखा है पहले वाला, तो जब जाएगा तो हमें क्या करना है, सी को प्लस प्लस कर देना है, सी को प्लस प्लस कर देना है। उसके बाद फिर से कंडीशन चलाना है, if c is greater than zero तो system dot out dot print l n number of time, The searching element is searching element is there, ठीक है, इंग्लिश थोड़ा देख लेना। Number of time the searching element is there is, बंद करके प्लस सी कर दो, ये तो हो जाएगा ना आपसे। एल्स not found simple लिख दो। तो number of time the searching element is C, तो सी का वैल्यू मान लो, मान लो, मान लो, मान लो एरे हमने इस तरीके से चलाया, इसके अंदर दस इस तरीके से हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, इसके अंदर पाँच छः आठ दस पंद्रह एक दस सोलह दस उन दस, तो मान लो दस मेरा सर्चिंग एलिमेंट है। तो सी जब सबसे पहले जीरो है, वन है, टू है, थ्री है, पोजीशन की बात कर रहा हूँ मैं, पोजीशन की बात कर रहा हूँ, पोजीशन की बात कर रहा हूँ। तो जब ए जीरो पे जाएगा नहीं मिला, ए वन पे जाएगा नहीं मिला, टू पे जाएगा नहीं मिला, थ्री पे मिल गया, तो सी का वैल्यू प्लस प्लस हो गया, मुझे ऐसी पे मिल गया, सी का वैल्यू प्लस प्लस हो गया, फिर भी बढ़ा, तो सी का वैल्यू मतलब अब सी का वैल्यू क्या है, सी इक्वल्स टू वन। फिर गया फोर में नहीं मिला, फाइव पे मिल गया, यानी सी का वैल्यू फिर प्लस प्लस हो गया, यानी सी का वैल्यू टू था, प्लस प्लस हो गया, यानी सी इक्वल्स टू टू हो गया, सी इक्वल्स टू टू हो गया, फिर यहाँ पे सी इक्वल्स टू थ्री हो गया, मुझे आउटपुट में क्या मिल जाएगा, थ्री। इतना आसान होता है लीनियर सर्चिंग। आखिरी टाइप की बात करते हैं, उसमें आपसे पूछ देगा कि पोजीशन बताइए। पोजीशन भी बताना बहुत आसान है, पोजीशन बताना भी बहुत आसान है। हम यहाँ पे आते हैं डायरेक्टली, ठीक है, इससे पहले वाला आप समझ गए होंगे। यहाँ पे हम आते हैं A at I equals to equals to searching element. तो जब हमें A at I equals to equals to searching element मिलेगा, एट that time हम यहाँ पे ब्रेक स्टेटमेंट लगा देंगे। एट that time हम लोग यहाँ पर, समझ में आई कि नहीं बात, यहाँ पे ब्रेक स्टेटमेंट लगाएँगे। लेकिन उससे पहले एक और चीज़, सॉरी मैं भूल गया, सी प्लस प्लस, देखो सी मुझे मान लो ए एट आई जहीं भी हो मुझे सर्चिंग एलिमेंट की इक्वल मिल गया। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं यहाँ पे क्या करूँगा, एक इंट पॉस वेरिएबल के नाम से इक्वल्स टू जीरो मैं क्रिएट कर दूंगा। अब कहोगे क्यों, पॉस यानी पोजीशन, पॉस यानी पोजीशन, आप कुछ भी लिख सकते हो, पोपो चोपो नोमो, ठीक है। तो पॉस मैंने ऐसे ही क्रिएट किया पोजीशन नाम से। अब देखो क्या होगा कि देखो जब भी मुझे ये A at I equals to equals to searching element हुआ, सी को, सी का वैल्यू एक बढ़ गया और उसके बाद pos equals to I, sorry I equals to pos, और उसके बाद ब्रेक कर दो। अब बोलोगे कि ब्रेक क्यों किया, अरे यार मुझे पोजीशन एक ही बार फाउंड करनी है, दस दस बार वाली पोजीशन मुझे नहीं चाहिए, एक ही पोजीशन होगा अगर ऐसा प्रोग्राम आ रहा है। तो जब A at I equals to equals to searching element हुआ, मान लो मान लो मान लो ये जो हमारा वेरिएबल था, मान लो अभी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, तो मान लो zero one two three four five six seven eight nine, ठीक है, इसके अंदर मान लो ये जो वैल्यू है ग्यारह बारह तेरह चौदह, ठीक है, तो दस, दस वाला जो वैल्यू है मुझे यहाँ पे ए एट Four is equals to equals to दस, मान लो सर्चिंग एलिमेंट हमारा दस ही है, यानी सर्चिंग एलिमेंट जब इक्वल हो गया तो सी प्लस प्लस कर दिया, यानी सी का वैल्यू वन हो गया। उसके बाद a at i a at i क्या है? फोर है। ए एट आई क्या है? फोर इक्वल्स टू पॉज मैंने इसे इसलिए क्रिएट किया, आप कहोगे कि आई को ही हम यहाँ पे क्यों नहीं प्रिंट कर देते? मतलब मैं अगर इफ़ ये हो गया, खत्म हो गया, उसके बाद फिर स्टेटमेंट लगाऊँगा c is greater than zero तो system dot out dot print l n system dot out dot print l n element found at plus करके कॉन्कैटिनेशन हम करेंगे। यहाँ पे मैं लिख दूँगा क्या? पॉस यहाँ पे मैं लिख दूँगा क्या? पॉस ठीक है? Else not found system dot out print l तो पॉज क्या करेगा? आई का वैल्यू यानी फोर मुझे पोजीशन ही जाना है कि कौन से पोजीशन पे मुझे वो एलिमेंट मिला। और मान लो मुझे सी प्लस प्लस भी चाहिए तो एलिमेंट is plus सी भी लिख दो। सिंपल इसी तरीके से करेंगे। पॉज का वैल्यू फिर से एक बार समझा रहा हूँ क्यों हमने लिखा पॉज इक्वल्स टू ज़ीरो हमने स्टोर किया। इसलिए स्टोर किया गया पॉज पॉज में एक वैल्यू स्टोर हो पाए। उसके बाद I equals to हमने पॉज कर दिया तो पॉज का जो भी वैल्यू था हट गया, अब फोर आ गया वैल्यू और फोर वैल्यू ही प्रिंट हो जाएगा कि चौथे पोजीशन पे हमारा एलिमेंट मिल चुका है। और होपफुली हमने अपना लीनियर सर्चिंग प्रोग्राम जो है सारे टाइप्स के ऐसे ही आएँगे, ऊपर घुमा फिर आके आएँगे, हम कंप्लीट कर दिया। उसके बाद एक होता है मैक्सिमम मिनिमम फाउंड करना, तो ये सब चीज़ें हम सीखेंगे। लेकिन अगले वीडियो में हम पहले बाइनरी सर्चिंग खत्म करेंगे, उसके बाद एरे ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा 80 परसेंट। उसके बाद एरे के ऊपर कुछ कुछ प्रोग्राम्स आते हैं वो हम डिस्कस कर लेंगे। तब तक के लिए।